हलो फ्रेंड्स क्लास टेंथ मैठ्स चेप्टर थ्री चेप्टर का नाम है पेर ओफ लिनेर इक्विशन इन तू वेरिबस एक्सरसाइज 3.4 NCRT टेक्स्ट बूक का पेज नंबर 57 का क्वेस्ट नंबर 2 का थर्ड पार्ट इसके फर्स्ट और सेकेंड पार्ट क्वेशन नंबर 2 का पहले ही इसकी वीडियो जारी कर चुके हैं उसको आप देख सकते हैं इस क्वेशन में क्या दिया हुआ है क्वेशन नंबर 2 में फॉर्म अपेर ओफ लिनेर इक्विशन इन दा फॉलिंग प्रॉब्लम्स and find their solutions if they exist by the elimination method तो यह problem है word problem और इसके द्वारा हमें linear equation बनाना है और उसके बाद में अगर उसके solutions exist करते हैं तो उनको elimination method द्वारा solve करना है तो यह हमारी word problem है the sum of the digits of a two digit number is nine also nine times this number is twice the number obtained by reversing the order of digits find the number number find करना है two digit number है तो two digit number में एक तो हमें मालना पड़ेगा tense place का और एक मालना पड़ेगा unit place का तो सबसे पहले हम माल लेते हैं के let the digit digit at tense place be x and the digit unit place be y यह हमने माल दिया है test place पे x digit है और unit place पे y digit है तो original number क्या हो जाएगा तो अब यहां से हम solution करते हैं तो क्या लिखेंगे so therefore the original number original number is equal to अब दिखेंगे tense place पे x है तो x 10 times 10 multiplied by x यह कितना हो जाएगा 10 x plus y हो गया अब हम इसको देखें के यहां पे लिखा हुगा है second part का यह बाला पहले का लेते हैं हम 9 times this number is twice the number obtained by reversing the order of the years तो हम सबसे पहले तो original number निकाल लिया अब हम क्या निकालेगे number obtained by number obtained by reversing reversing the order of digits reversing the order of digits so order reverse करेंगे तो क्या होगा यह जो tense है वो हो जाएगा unit place और जो unit place है वो tense place हो जाएगा मतलब x कहां पहुँच जाएगा unit place पे और 10s place पे क्या आ जाएगा य आ जाएगा तो 10s place पे y होगा तो क्या होगा 10 into y 10 y हो जाएगा और unit place पे x पहुच जाएगा तो 1 into x x हो जाएगा so reverse करने के बाद यह number हमें obtain हो गया अब हम देखें वो के रहा है according to question क्या के रहा है according to question अब यहां से हम शुरू करते हैं so according to question वो के रहा है कि 9 times this number so number को 9 times कर दीजिए so 9 multiplied by क्या हो जाएगा number कितना है हमारा 10 x plus y so 10 x plus y यह हमारा only number है so 9 times this number is twice so twice है किसका twice the number obtained by reversing the order of digits so after यह number क्या है number obtained by reversing the order of digits कितना है 10 y plus x तो इसका 2 times करना है twice करना है तो यहां पर क्या हो जाएगा 10 y plus x correct अब उसको swap कर लिजिए तो 9 10 दा 90 x plus 9 y is equal to 2 10 दा 20 y plus 2 x अब उसको सब को एक तरफ ले दिए इसी साइड में transpose कर लिए 90 x minus 2 x और plus 9 y तो यहीं पर था और यह इधार आएगा transpose होगा तो minus का हो जाएगा तो minus 20 y is equal to 0 तो 90 मेंसे 2 minus कर दीजिए तो कितना बचा 88 x और यहाँ पर 20 मेंसे 9 किया तो 11 बचा और minus का साइन आ जाएगा तो minus 11 y is equal to 0 तो इसको डिवाइड कर दीजिए 11 से कौँके 11 से डिवाइड हो रहा है तो डिवाइडिंग डिवाइडिंग बाइ 11 तो 11 से डिवाइड करोगे तो 11 8 ता 88 यहाँ पर आगा 8 x और 11 बन दा 11 तो यहाँ पर 1 y एनि y और is equal to 0 यह हमारी हो गई equation number y दूसरा वो इसको equation 2 बना लेते हैं यह को simple है the sum of digits of two digit number is 9 so sum of digits digits क्या है x दूसरे digit क्या है एक digit क्या है y so x plus y is equal to sum कितना है 9 यह हमारी दो equation से त्यार होगे sum of digits of two digit number so two digits हमारी एक x थी एक y थी तो x और y का sum कितना है 9 तो यह हमारी equation होगे अब वो कह रहा है कि अगर वो उसके solution adjust करते हैं तो यह check करना है तो यहाँ पर हम a1 upon a2 देख ले a1 upon a2 is equal to क्या होगा 8 और इसके आगे x है तो यह इसके आगे 1 coefficient है तो 8 upon 1 उसको 1 x और यहाँ पर क्या है b1 upon b2 b1 upon b2 is equal to कितना हो जाएगा minus 1 upon 1 minus 1 upon 1 तो इसका मतलब क्या हुआ इससे यह पता चल ला है कि 8 upon 1 is not equal to minus 1 upon 1 तो 8 upon 1 is not equal to minus 1 upon 1 तो इसका मतलब सीधा सीधा हो गया कि a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 क्या लेखेंगे a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 इसका सीधा सीधा आर्थ यह है कि it has a unique solution अब जब इसका unique solution है तो अपन निकाल लेते हैं इसको it has a unique solution तो अब इनको solve करते हैं तो हम equation 1 और 2 को सिर्फ लिख लेते हैं so equation 1 और 2 को लिखते हैं 8x minus y is equal to 0 और x plus y is equal to 9 अब देखिए यहां पर हमें काई चेकरना है elimination method से elimination method क्या कहता है कि किसी एक को eliminate कर दीजे मतलब remove कर दीजे below pit कर दीजे तो यहाँ पर हमें y दिख रहा है सीधा सीधा कि यह से y बस प्लस और माइनस का फर्क है तो हम बजाएश सब्टेटिंग के अगर इसको add करने तो ज्यादा बैटर होगा by adding यहाँ लिख देते हैं by adding equation 1 and 2 equation 1 and 2 so equation 1 and 2 को हम add कर देंगे तो क्या मिलेगा हमें देखिए add करेंगे तो sign change नहीं होगा sign change नहीं होगा और minus और plus यह कट रहे और यहाँ पर 8x plus 1x is equal to 9x और 9 plus 0 is equal to 9 तो x is equal to हो जाएगा 9 upon 9 खिक तो इसमें क्या किया एड़ करने से हमें ज्यादा आसन पड़ा इसलिए हमने एड़ कर दिया इसको x is equal to 9 upon 9 9 वन्दा 9 so x is equal to होगे हमारा 1 अब इसकी value रख दीजे तो by putting by putting the value of x in equation 1 equation 1 क्या है? equation 1 यह रही तो यहाँ पर लिख लिए यह 8 x minus y is equal to 0 इसकी value रख जाते हैं तो कितना हो जाएगा? 8 into x की value क्या है? 1 minus y is equal to 0 तो 8 बन्दा 8 कितना हो गई? 8 बन्दा 8 minus y is equal to 0 तो minus y is equal to यह इधर जाएगा तो काई का हो जाएगा? minus का हो जाएगा तो minus 8 minus से minus कैंसल कर दीजे तो y is equal to क्या हो गया? 8 हो तो अब हमें x is equal to आगया हमारे पास 1 और y is equal to आगया हमारे पास 8 अब हमें क्या करना है? हमें करना था find the number तो original number हमने क्या माना था? 10x plus y so number therefore the number is equal to क्या था number हमारा? 10x plus y अब 10x plus y इसकी value रख दीजे तो कितना हो गया? 10 into x की value कितनी है? 1 plus y की value कितनी है? 8 so 10 बंद 10 और plus 8 10 plus 8 कितना हो गया? 18 तो number हमारे क्या आगया friends? 18 आगया so answer क्या हो गया? answer number is equal to 8 please this video को like, subscribe और share कीजे और please this bell icon को दबाईए